हलो दोस्तों एक और फिर से स्वागता आपका हमारे चैनल में अगर आप चैनल पर नहीं है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ वले बैल के आइकन को जुरूर प्रेस कीजिए ताजो कि हर एक नई वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको जा जैसे डॉग फीड बहुती जो की हर एक नॉर्मल इंसान और मिडल क्लास फैमली से जो बलॉंग करते हैं वो फोर्ड नहीं कर पाते हैं अगर वो डॉग रखने का शौक रखते हैं वो मेंगे कोस्टली फूड फूड अफॉर नहीं कर पाते जिसके कारण उनका डॉड आए हैं कि आप अपने डोग को देंगे तो आपके डौग कुछ दिनों में बहुत ही ज्यादा हेल्दी होगा हैवी वेट होगा आपको रिजल्ट दिनों में दीखेंगे अगर आप वह पूरे अच्छे से डाइट फॉलो करेंगे तो हम आपको ऐसे तीन फूड बताएंगे जो कि वो आपके डोग के वेट गेन में बहुत ही वेनिफीशल होगे आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा ताजो कि आपको पूरी डिटेल अच्छे से समझ लग जाए दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लाइक जुरूर कर दो अगर आप एक लाइक करोगे तो हम उससे बहुत ही मोटिवेट होंगे और हम नई वीडियो जल से जल लेकर आएंगे अगर वीडियो पर व्यूस ज्यादे आएंगे तो हम उसी हिसाब से वीडियो जल्दी लेकर आएंगे और नेक्स्ट वीडियो जल्दी से जल्दी है ठीक है दोस्तों जैसे आपको पता है कि डॉग फूड बहुत ही कोस्टली होते हैं और हमें अपने डॉग को मोटा करने के लिए पूरी कंबाइन डाइट देनी पड़ती है जैसे फैट, प्रोटीन, काब और मल्टी विटामिन क पड़ती है आपको समझना पड़ेगा कि प्रोटीन किस चीज में है और आपके डॉग को कितना प्रोटीन चाहिए और कार्ब किस चीज में है कार्ब कितना चाहिए और फैट आपके डॉग को कितनी चाहिए ठीक है दोस्तों आपको जे सब समझना पड़ेगा और फिर उसे combine करके अपने dog को diet देनी पड़ीगी जूरी नहीं कि आपको dog food देना है dog food में भी दोस्तों वेई होता है protein होता है, kaab होता है, fat होता है ठीक है, आपने वो ही आप अपने घर की tight से अपने dog की पूरी कर सकते हैं जो भी need है protein, carb, fat की मेरे पास दोस्तों तीन dog है, ठीक है, उनको मैं 6-7 मन्त होगे किसी को feed नहीं दी, ठीक है मलब dog food नहीं दी है, मैं अपने घर की diet देता हूँ, आप मेरे community section में देख सकते हैं, मैंने pick upload की है maxi नाम से, उसकी health देखना कैसी है, वो only घर की diet से है ठीक है, आप भी अपना dog healthy, heavy weight, मोटा बना सकते हैं, बस आपको समझना पड़ेगा कि आपके dog को carb कितना चाहिए, protein और fat कितना चाहिए, ठीक है, और किस चीज में तीनों चीजे हैं, ठीक है जैसे दोस्तों, protein dog की muscles growth के लिए होता है ठीक है, और carb से dog में fat बढ़ती है, dog मोटा होता है, और जो fat होती है उससे दोस्तों उससे भी dog मोटा होता है, fat पड़ती है जैसे कि humans में है, वैसे ही आप समझ सकते हैं, जो calcium होता है दोस्तों, वो हड़ियों के लिए बहुत जरूरी होता है teeth के लिए बहुत जरूरी होता है और head growth के लिए बहुत जरूरी होता है जो calcium होता है multi-vitamin दोस्तो जो daily multi-vitamin होता है जैसे हम fruit वेगविटामिन काते हैं हम malti-vitamin मिलते हैं ऐसी dogs को भी multi-vitamin की जरूरी होती है जिससे coat वगविशम करता है और उनको कोई birmary वगविशम ना लगे ठीक है आपको वो अच्छे से देना है ताजो कि आपका dog healthy रहे उसका muscle growth हो और वो मोटा भी बने ठीक है उसका head भी grow हो सबसे पहले दोस्तों आपने कैलशियम के लिए क्या देना अपने डोग को ठीक है कैलशियम के लिए आपने देना है दोस्तों दही जो जोगर्ट होता है ठीक है आपने सिंपल देना है सिंपल देना है कोई मसाला नहीं कोई स्पाइस नहीं और नाई पिर मीठा ठीक है, जो सिंपल साधा दही होता है, वो देना है अपने ठीक है आप दिन में जितना आप डॉग डाइजिस्ट कर पाता है अप उतना दे सकते हैं ठीक है, दही में कैल्शिम होता है जिसे आपके डॉग का हेड़ गरोh होगा हड़िया मजबूत होगी ठीक है टीथ मजबूत होगे और उसका कोट भी शाइन करेगा ठीक है अपने दहीं आपके डॉक की डाइट में एड़ करना है फस्स नमबर दहीं हो गया और सेकंड दोस्तों आपने करना है एग एड़ ठीक है एग में दोस्तों प्योर अमीनो एसिड होते हैं जो सारे अमीनो एसिड प्रेजन्ट होते हैं अपने वो अपने डॉक को देना है एग वाइट ठीक है अपने एग वाइट देना है बॉयल करके देना है उसमें भी हमने कोई मसाला नहीं डालना है कुछ नहीं डालना है आपने कच्चा एक नहीं देना, बॉयल करके एक देना है, ज्यादा बॉयल मत कीजिए, थोड़ा बॉयल कीजिए, बॉयल करके देना, और बीच में से आपने सभी गोलिया निकाल देना है, जो जैलो पार्ट होता है, आपने बो निकाल देना है, वो गोलिया आपने देनी कित और येलो पाटो के फैट के लिए ठीक है तो आगे आ जाता है धोस्तो काब किस चीज से पूरी करें या पूरी करने के लिए डॉक को देना है राइस ठीक है बॉइल की वे राइस देना ह। उसमें धोस्तो कोई नमक मसाला कुछ نہیں डालना, simple rice देने हैं आपने ठीक है, rice देने है या आप चपाती दे सकते हैं रोटी, कई लोग बोलते हैं रोटी नहीं देनी चाहिए, दोस्तों मैं आपने डॉक को साथ से आठ साल होगे रोटी देता हूँ आपने डॉक्स को, और rice देता हूँ आप ट्राई जरूर कीजिए, बहुत ही beneficial है, आपके डॉक के natural carbs हैं, जिससे डॉक का weight gain होता है, डॉक के सरीर में fat भी पढ़ती है आपने जित तीनों combine भी कर सकते हैं आप add on कर सकते हैं कुछ भी जैसे आप कोई भी dog food, meat जा और कोई supplement add on कर सकते हैं, बट जे मैं तीनों चीजे देता हूँ ठीक है, अपने dog को, जो असलियत है, जे मैं तीनों चीजे तीन टाइम देता हूँ और आप मेरे dog की health देख सकते हैं कही ताम तो मैं बस egg और egg और roti ही देता हूँ ठीक है और कुछ नहीं देता बीच में आप मेरी community section में देख सकते है मेरी maxi की pick वो कितनी healthy है, कितनी mोटी है वस यही diet है आपने diet तीनों को mix कर लेना है और अपने dog को 3 time देनी है ठीक है, आपको result दिनों में दिखने लगेंगे ठीक है, अगर आप dog food और supplement और फोड कर सकते हैं तो अपने dog को जरूर दे liver tonic, multivitamin calcium और वेट gainer और फीड और कुछ भी दे सकते हैं add-on कर सकते हैं उसका benefit होगा, अगर आप middle class family से हैं तो आप J diet फॉलो कीजिए आपके dog कोई नुकसान नहीं होगा आपका dog healthy बनेगा इसका effect दीरे दीरे पड़ेगा जैसे natural चीजों से दीरे दीरे effect पड़ता है इससे भी आपको दीरे दीरे result दीखेंगे ठीक है आपको result जूरूर दीखें दोस्त तीन मत लग सकते हैं आपने daily J diet देनी है आप change करके दे सकते हैं food को ताज़ो की dog के मुँका टेस्ट बना रहे और आपको result दोस्तों दिनों में दिखेंगे एक महिना दो महिने जे diet फॉलो करो और बाद में इसी वीडियो के नीजे कमेंट करना कि आपका dog का weight कितना gain हुआ जो बिल्कुल गरंटेड डाइट है दोस्तों आपके dog का weight बिल्कुल gain होगा और दोस्तों आपने एक ख्याल रखना है आपने dog को summer season चल रहा है आपने पानी ज्यादा से ज्याद अपलाना है ठीक है पानी जितना अपलाएंगे dog उतना ही ज्यादा food रखाएगा गोज उतना ही उसका liver purify होगा liver से सारे toxins बगरा निकलेंगे पानी से ताजों कि वो ज्यादा से ज्यादा खाना काए और आपके dog healthy rate ठीक है आपने पानी का ध्यान रखना है आपने dog को पानी ज्यादा से ज्याद अपलाना है और गरम weather में मत रखे दूप में मत रखे dog को अपने रूम में रखे temperature ठंडा रखे cool रखे ताजों कि dog की health अच्छी रहे तो दोस्तो बस वीडियो में इतना ही था अगर वीडियो अशी लगी हो तो प्लीस लाइक करके जुरूर जाना दोस्तो वीडियो पर ज्यादा ज्यादा वियू आए प्लीस जही request है वीडियो को share करना ताजों कि next diet की वीडियो आपके लिए जल्दी से जल्दी आए अगर ये वीडियो पर अच्छा response मिला तभी next video आएगी इस वीडियो पर दोस्तो लाइक का एम रखते हैं हमें 100 लाइक करने हैं ठीक है complete अगर 100 लाइक होते हैं तो next video जल्दी ही homemade diet पर आएगी ताजों कि आपको ज्यादा खर्चा ना करना पड़े अपने डोग पर तो इस वीडियो पर 100 लाइक complete करते हैं अगर 100 लाइक होते हैं तो next video जल्दी आएगी वीडियो को दोस्तों के साथ share जुरूर करना ताजों कि इस पर view आए और दोस्तों चैनल को subscribe जुरूर करना और साथ वले bell का icon को जुरूर प्रेस करना ताजों कि हर एक नई वीडियो को notification सबसे पहले आपको जाए और दोस्तों आप हमें instagram पर follow कर सकते हैं कोई भी docker related आपको बात पूछनी है तो instagram पर message कीजिए उसका link पहले comment में और description box में होगा ठीक है और दोस्तों comment जुरूर कीजिए कि आपको diet कैसी लगी और next video किस पर बनाऊ जे भी comment कीजिए अगर दोस्तों आप ये diet follow करते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में thank you